Hello dosto swagat hai aapka Right Informer channel में। और आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपका mobile गुम हो जाता है या चोर आपके mobile चोरी करने के बाद आपका सिम को निकाल देता है और फिर वो अपना सिम आपके mobile के अंदर डाल करके और उसको इस्तेमाल करता है, तो आप किस तरह से उससे contact कर सकते हैं। आप उससे बिल्कुल contact कर सकते हैं। आपके पास एक ऑप्शन होता है जिससे कि आप contact कर सकते हैं। इसलिए इस video में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं। यह video मैं इसलिए बना रहा हूं कि देखिए दोस्तों, होता क्या है कि ये वाली video पे मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आए हैं जिससे कि मुझे पता चला है कि आप लोगों को बहुत सारे कंफ्यूजन है। इसलिए ये मैं video बना रहा हूं कि आपकी कंफ्यूजन को दूर कर दूं मैं, और आप पूरी तरह से समझ लें कि आपका अगर mobile चोरी हो जाता है या गुम हो जाता है, आपका सिम को निकाल देता है और फिर वो अपना सिम डाल करके और आपके mobile को यूज करता है, तो आप किस तरह से उससे contact कर सकते हैं, उसके पास एक मैसेज भेज सकते हैं। ये सारी जानकारी इसमें आपको मिलने वाली है। तो आप video को पूरा देखिए, ये video में काफी अच्छा नॉलेज है और आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएगा। मैं स्टेप बाय स्टेप सारी चीजों को यहाँ पे बताऊंगा। देखिए, इस चीज को करने के लिए आपको सबसे पहले कुछ रिक्वायरमेंट होगी, जो रिक्वायरमेंट आपको पूरा करना होगा। क्या रिक्वायरमेंट है? सबसे पहले आपको क्या करना होगा कि एक जीमेल आईडी से आपको अपने mobile को हमेशा लॉगिन करके रखना होगा और उसी जीमेल आईडी से आप कहीं से भी किसी भी लैपटॉप या कंप्यूटर से आपकी अगर mobile गुम हो जाती है तो आप उस जीमेल आईडी को लॉगिन करके लैपटॉप या कंप्यूटर या mobile कहीं से भी आप उसके पास एक मैसेज और contact कर सकते हैं। तो कभी-कभी ऐसा भी होता है दोस्तों कि कोई लौटाना चाहता है आपका फोन, लेकिन उसके पास आपका contact नंबर नहीं है, तो इस केस में भी ये काम करेगा। या अगर मान लीजिए कि आपका बहुत ही ज़्यादा अच्छा इंफॉर्मेशन उसमें लॉगिन कर रखे हैं अपने जीमेल आईडी को और बहुत सारा आपका इंफॉर्मेशन है, तो आप अपने device को सिक्योर भी कर सकते हैं इससे और आप अपना अकाउंट को लॉग आउट भी हो सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि आपको करना कैसे होगा। जैसे कि मैंने पहला स्टेप कि आपको अपने जीमेल आईडी से आपको अपने mobile के अंदर लॉगिन करके रखना होगा जीमेल आईडी को, और उसी जीमेल आईडी से आपको कहां पे लॉगिन करना होगा वो मैं अब आपको बताता हूं। तो क्या करना है, आपको जाना है गूगल में। चलिए मैं आपके सामने दिखाता हूं। आपको यहां जाना है गूगल में और यहां गूगल में जाने के बाद आपको टाइप करना है फाइंड my device. ठीक है जी, ये देखिए फाइंड my device. जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का देखिए मेरा mobile भी कनेक्ट है इसलिए यहाँ पे दिखा रहा है। और यहाँ पे जो सबसे ऊपर आ रहा है फाइंड my device, इसके ऊपर आपको ऐसे क्लिक कर देना है। और जैसे ही आपके सामने देखिए ये क्लिक हो गया है, अभी ओपन होगा, मैं आपको दिखाता हूं। देखिए इस तरह से ये ओपन होगा और आपके सामने पूरा ओपन होके रियल टाइम का डेटा आता है। ये मैं आपके सामने रिफ्रेश करके दिखा देता हूँ, आपको पूरी तरह से समझ में आ जाए। हाँ देखिए जस्ट now scene ये रिफ्रेश हो चुका है। और देखिए यहाँ पे मैंने अपना लोकेशन को टर्न ऑफ कर रखा है, इसलिए नहीं तो यहाँ पे लोकेशन भी दिखेगा। इसके लिए ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखा है इस पे, और कैसे डेटा को इरेज करेंगे ये वीडियो मैंने बना रखा है। इस वीडियो का लिंक मैं ऊपर में आई बटन में दे दूंगा, आप जाकर के वहां से देख लेंगे। लेकिन आज का जो मेरा टॉपिक है वो ये है कि आप इस तरह से कांटेक्ट करेंगे, आपका मोबाइल जब खो जाएगा या चोर आपके मोबाइल को चोरी करके और आपका सिम निकाल दिया है और फिर उसको इस्तेमाल कर रहा है वो अपना सिम डाल करके, तो आपको किस तरह से चोर से कांटेक्ट करना है। तो इसके लिए देखिए यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है सिक्योर your device, यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है कि lock device and sign out from Google account. यहाँ से आप क्या क्या कर सकते हैं, अपने डिवाइस को लॉक भी कर सकते हैं। जीमेल आईडी का अकाउंट है जो आपके मोबाइल में लॉगिन था, उस जीमेल आईडी को आप चाहें तो लॉग आउट भी कर सकते हैं। तो अभी देखिए लॉग आउट मत कीजिए, जब पहले उससे कांटेक्ट करने की कोशिश कीजिए। तो आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ पे जो सिक्योर डिवाइस के ऊपर जस्ट, लेकिन हाँ एक चीज मैं आपको बताना भूल गया कि ये तभी खुलेगा पेज जब मैंने कि जैसे कि बताया कि जो जीमेल आईडी आप अपने मोबाइल में डाल के लॉगिन किए थे वही जीमेल आईडी आपको यहाँ पे लॉगिन करना होगा। आपको देखिए मेरा अकाउंट यहाँ पे लॉगिन है, इसलिए यहाँ पे देखिए आइकन दिख रहा है आपको, तो ये लॉगिन है इसलिए दिख रहा है। तो आपको यहाँ पे लॉगिन करना होगा सेम जीमेल आईडी और पासवर्ड से, तब आपके सामने ये पूरा पेज इस तरह से खुलेगा। तो उसके बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पे सिक्योर डिवाइस के ऊपर आपको यहाँ पे क्लिक करना है और सिक्योर डिवाइस के ऊपर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे क्लियर लिख रहा है ये गूगल के द्वारा फ्री है और आप इसको गूगल android manager के थ्रू ये मॉनिटर होता है, आप इसको फ्री में यूज कर सकते हैं और आप बिल्कुल आसानी से इसे इस्तेमाल कर सकते हैं अपने मोबाइल के ट्रैकिंग के लिए। तो देखिए यहाँ पे आप करना क्या है, आपको कोई भी यहाँ पे मैसेज लिख करके उसको कि आप यहाँ से भेज सकते हैं कि मेरा ये एड्रेस है, मेरा फ़ोन नंबर, मेरा फ़ोन लौटा दो, या कुछ भी मैसेज जो भी चाहें आप यहाँ पे लिख करके और यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर देंगे। तो ये क्या होगा कि ये उसके स्क्रीन पे मोबाइल लॉक भी होगी ना, उसके पहले ही स्क्रीन पे डिस्प्ले करेगा और वहाँ पे मैसेज दिखाएगा। वो अपना जैसे ही दूसरे सिम डाल करके यूज करेगा, इसके लिए कंडीशन ये है कि उसको नेट से कनेक्ट होना चाहिए, तो वो दूसरा सिम डालेगा और नेट से कनेक्ट होगा तो आपको बिल्कुल यहाँ पे दिखाई देगा। जब वो चोर क्या होता है, जब सिम निकाल देता है तो आप कांटेक्ट करने की कोशिश करेंगे तो आपका मोबाइल को क्या बताएगा, स्विच ऑफ बताएगा या not reachable बताएगा, इस तरह का मैसेज आता है। तो आपको तो अब कोई जब स्विच ऑफ बता रहा है आप कैसे कांटेक्ट करेंगे, तो आपके लिए यही एक ऑप्शन है जिससे कि आप उस चोर तक कांटेक्ट कर सकते हैं और वहां तक उसको मैसेज भेज सकते हैं, अपना कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ से दे सकते हैं। आपके पास यही एक ऑप्शन है। जैसे ही वो अपना सिम डाल करके और उसको नेट से कनेक्ट करेगा दूसरे सिम से, और आप यहाँ पे लॉगिंग होंगे और लॉगिंग होने के बाद आप देखेंगे तो आपको पूरा यहाँ पे लोकेशन भी दिखाएगा और उसके साथ साथ आप उससे यहाँ से कांटेक्ट कर सकते हैं, उसको मैसेज भेज सकते हैं, उसको अपना फ़ोन नंबर दे सकते हैं अल्टरनेट कि आप मुझे इस नंबर पे कांटेक्ट करो। तो इस ये मैसेज इतना इम्पोर्टेंट होता है कि ये स्क्रीन पे दिखाएगा। अगर मोबाइल लॉक अगर मोबाइल लॉक भी होगा तो उसके स्क्रीन पे डिस्प्ले होगा ये मैसेज। तो आप इसी तरह से उस चोर से कांटेक्ट कर सकते हैं और यहाँ से अपने device को सिक्योर कर सकते हैं। यहाँ से आप लॉग आउट कर सकते हैं अपने अकाउंट को, जीमेल आईडी को। लेकिन हाँ, ध्यान दीजिए कि अगर आपने एक बार जीमेल आईडी को लॉग आउट कर दिया और या वो चोर नेट से कनेक्ट नहीं हो रहा है तो उस केस में आप नहीं उसको ट्रैक कर पाएंगे और नहीं वो मैसेज आप भेज पाएंगे यहाँ से। तो ये आपको ध्यान देना है कि या अगर चोर ने उसको फ्लैश आउट कर दिया, पूरे डेटा को समझिए कि फ्लैश कर दिया, अगर ख़त्म कर दिया तो भी आप नहीं देख पाएंगे। लेकिन अगर वो डेटा को नहीं किया है और आपका ईमेल आईडी लॉगिंग है तो आप उसको मैसेज और भेज सकते हैं और आप उससे, और अगर वो चाहे तो आपके से कांटेक्ट कर सकता है और आपको फ़ोन वापस भी कर सकता है। तो यहीं पे आपको डालना होगा मैसेज और यहीं पे आपको डालना होगा नंबर और उसके बाद आपको यहाँ पे जो सिक्योर device है इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका फ़ोन लॉक हो जाएगा और लॉक होने के बाद उसके स्क्रीन पे ये मैसेज डिस्प्ले करेगा। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी नॉलेजेबल होगा और आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाए गए होंगे कि किस तरह से अगर मोबाइल गुम हो जाता है या चोरी हो जाता है तो आप उससे कांटेक्ट कर सकते हैं। आपके पास ये एंड्रॉयड में एक फैसिलिटी है, आपके पास एक ऑप्शन है लास्ट, जिसे कि आप चाहें तो उस ऑप्शन को यूज करके उस तक अपना मैसेज को पहुंचा सकते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप इस वीडियो पे कमेंट कीजिए और इस वीडियो के लिए एक लाइक कर दीजिए। और अगर आपको इस वीडियो में कोई भी दिक्कत है कहीं पे भी समझने में तो आप हमें कमेंट्स बॉक्स में लिखिए, हम उसका जरूर रिप्लाई करेंगे। और आपको किसी तरह का भी कोई मोबाइल से रिलेटेड क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट्स बॉक्स में लिखिए, हम उसके ऊपर भी वीडियो बना देंगे। तो दोस्तों, अभी तक के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में। लेकिन आपसे कहना है कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम इसी तरह का नॉलेजेबल वीडियो अपने चैनल के ऊपर हर एक दिन बाद डालते रहते हैं। दोस्तों गुड नाइट, सब बखैर।